दोस्तों, आज मशहूर अभिनेत्री Pooja Bhatt के नाजायज संबंधों का एक ऐसा राज खोलने वाले हैं, जिसे सुनकर आपको इस अभिनेत्री से घिन आ जाएगी और Bollywood से नफरत हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, दरअसल Pooja Bhatt को शराब के नशे में शारीरिक संबंध बनाने की गलत आदत पड़ चुकी थी और इस दौरान वो एक बार लहूलुहान भी हो गई थी। क्या था पूरा मामला हम आपको बताएँगे, लेकिन दोस्तों Pooja Bhatt का ये राज खोलने से पहले आपको बता दें कि महेश भट्ट की बेटी Pooja Bhatt डायरेक्टर और प्रोड्यूसर भी रह चुकी है। Pooja Bhatt की जिंदगी में काफ़ी ज़्यादा विवाद रह चुके हैं। सत्रह साल की उम्र में Bollywood में कदम रखने वाली महेश भट्ट की इस बेटी को 16 साल में ही शराब पीने की लत लग गई थी। पूजा ने साल उन्नीस सौ नवासी में फिल्म डैडी किया था। अपने पिता महेश भट्ट की इस फिल्म में पूजा ने काफ़ी बोल्ड किरदार निभाया था। फिल्म के लिए उन्हें Filmfare new face of fair का अवार्ड भी मिल चुका है। पूजा के फैमिली बैकग्राउंड की बात करें तो Pooja Bhatt महेश भट्ट और किरण भट्ट की बेटी है। उनकी मां का असली नाम लॉरेन राइट है। Pooja Bhatt का एक भाई राहुल भट्ट भी है। महेश भट्ट और किरण की शादी ज़्यादा दिन तक नहीं चली, दोनों बाद में अलग-अलग हो गए, जिसके बाद महेश भट्ट ने सोनी राजदान से शादी की। महेश भट्ट और सोनी राजदान की दो बेटियां आलिया भट्ट और शाहीन भट्ट है। पूजा और आलिया सौतेली बहनें हैं। दोनों के रिश्ते काफ़ी अच्छे हैं। दोनों आए दिन सोशल मीडिया पर एक साथ तस्वीरें शेयर करती रहती हैं। एक वक्त था जब Pooja Bhatt फिल्मी पर्दे पर राज कर रही थी और आमिर खान जैसे कई बड़े-बड़े एक्टरों के साथ भी उनकी केमिस्ट्री खूब जम रही थी। लेकिन धीरे-धीरे Pooja Bhatt के करियर ग्राफ्ट में गिरावट आने लगी और वह एक्टिंग से दूर हो गई। इसकी बड़ी वजह बनी उनकी पर्सनल लाइफ। अपने करियर से ज़्यादा Pooja Bhatt अपने पर्सनल लाइफ को लेकर चर्चाओं में रहने लगी। लेकिन सबसे ज़्यादा चर्चित रहा रणवीर शोरी का Pooja Bhatt के साथ अफेयर। Pooja Bhatt और रणवीर शोरी का अफेयर फिल्म जिस्म के दौरान शुरू हुआ। इस फिल्म में रणवीर का एक छोटा सा रोल था और इसी दौरान Pooja Bhatt और रणवीर एक दूसरे के करीब आ गए। धीरे धीरे रणवीर और Pooja Bhatt एक दूसरे की दुनिया बन गए और लिविंग में रहने लगे। लेकिन Pooja Bhatt के भाई राहुल भट्ट को इन दोनों का रिश्ता मंजूर नहीं था और इस खिलाफात के बावजूद Pooja Bhatt और रणवीर साथ रह रहे थे। दोनों के रिलेशन में सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन उस दिन सब कुछ बिखर गया जब रणवीर सिंह ने Pooja Bhatt को बुरी तरह से पीटा और उन्हें लहूलुहान कर दिया। कहा जाता है कि रणवीर शोरी के नशे की लत से Pooja Bhatt काफ़ी ज़्यादा परेशान थी। नशे में चूर होकर रणवीर शोरी Pooja Bhatt को फिजिकल अब्यूज़ करते थे। इसके अलावा वो राहुल भट्ट की वजह से भी परेशान थी, क्योंकि उन्हें रणवीर और Pooja Bhatt का रिश्ता मंजूर नहीं था। एक दिन शराब पीकर रणवीर शोरी Pooja Bhatt के घर पहुंच गए, जिसमें पूजा कहती हैं, संडे की एक रात रणवीर मेरे घर आए। उन्हें शराब पी रखी थी, लेकिन मैंने फिर भी उन्हें अपने घर के अंदर आने दिया और रणवीर ने ना आओ देखा ना ताओ, बिना किसी वजह के मुझ पर अटैक कर दिया। उस वक्त मेरी एक सर्जरी भी हुई थी। रणवीर ने इस पर इतनी जोर से मारा कि खून निकलने लगा। Pooja Bhatt ने इसके बाद रणवीर शोरी के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई थी। कहा जाता है कि 16 साल की उम्र में ही पूजा शराब पीने लगी थी। उन्हें शराब की लत लग गई थी।
साल 2016 में साल 2016 में पूजा ने शराब छोड़ने की कसम खा ली। शराब छोड़ने की बात को उन्होंने मीडिया के सामने खुलकर रखा था। कहा जाता है कि पूजा ने अपने एक दोस्त को खोने के बाद शराब पीना शुरू किया था, लेकिन पिता के कहने पर उन्होंने शराब को छोड़ दिया। खैर, Pooja Bhatt के इस लाइफ स्ट्रगल के बारे में जानने के बाद आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही Bollywood से जुड़ी ऐसी और भी लेटेस्ट अपडेट से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।